Hey guys, welcome to my channel be natural Khushi. आज मैं आप लोग के साथ में शेयर करने वाली हूँ एक ऐसी होम रेमेडी डीआईवाई जिससे कि आप घर बैठे अपने बालों को Burgundy color कर सकते हो, साथ ही साथ अपने बालों में कंडीशनिंग भी पा सकते हो। अगर आपके बालों का हेयर ग्रोथ नहीं हो रहा है तो आपके बालों का हेयर ग्रोथ भी होगा, साथ ही साथ आपके बाल बहुत ज़्यादा स्मूथनिंग एंड शाइनिंग होंगे। पार्लर में जाके आपको हेयर स्पा कराने का भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा। इस mehndi के साथ ही साथ आपका हेयर स्पा भी घर पे हो जाएगा और आपके बालों में अच्छा सा कलर भी आ जाएगा। ऐसा होता है कि mehndi लगाने के बाद से हमारे बालों में जो होता है थोड़ा ड्राइनेस आ जाता है, तो आपके बालों में ड्राइनेस बिल्कुल भी नहीं आएगा और आपके बाल जो हैं वो पहले से ज़्यादा soft and shiny and smoothening हो जाएंगे। जिनके बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे होंगे तो उनके बालों का जो झड़ना है वो रुक जाएगा। अगर आपके बालों में बहुत ज़्यादा डैंड्रफ होगा तो वो डैंड्रफ भी आपके बालों से रिमूव हो जाएगा। और साथ ही साथ जिनके बालों में वाइट हेयर की प्रॉब्लम है, जैसा कि कम उम्र में बाल पकने स्टार्ट हो जाते हैं, वो बहुत ज़्यादा हैं तो उनके लिए मैं आपको बाद में बताऊंगी। अगर थोड़े बहुत हैं तो इससे आपका जो है वो ग्रे हेयर जो है वो कवर हो जाएगा। सो वीडियो को बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा एंड पूरा देखिएगा। सो गाइस, करते हैं वीडियो को स्टार्ट। सबसे पहले आप देख सकते हो हमने जो यहाँ पे लिया है ये सारी चीज़ें हमारे किचन में अवेलेबल होती हैं और हमारे घर की चीज़ें हैं, इससे आपको किसी तरह का कोई भी साइड इफ़ेक्ट वगैरह नहीं होगा। तो सबसे पहले हमने लिया है चाय की पत्ती। चाय की पत्ती से आपके बालों में शाइनिंग आता है, स्मूथनिंग आता है, आपके वाइट हेयर की प्रॉब्लम भी दूर होती है और आपके बालों का हेयर ग्रोथ भी काफ़ी अच्छे से हो जाता है। सेकेंड हमने लिया है यहाँ पे लौंग के दाने। लौंग के जो होते हैं ना वो आपके बालों को काफ़ी अच्छा सा हेयर ग्रोथ करने के लिए हेल्पफुल होता है और आपके बालों को थिकी भी बनाता है और आपके बालों को बाउंसी भी बनाता है। अगर आप लौंग का कप यूज़ कर रहे हो तो आपका हेयर ग्रोथ काफ़ी ज़्यादा फास्ट हो जाएगा, बालों का हेयर ग्रोथ करना। फिर उसके बाद से हमने लिया है फैब्रिक सीड, जिसको कि हम लोग मेथी दाना बोलते हैं। मेथी दाना जो होता है ये आपके बालों की जो गंजेपन की प्रॉब्लम होती है, ये गंजेपन की प्रॉब्लम को दूर करता है, आपके बालों को थिकी बनाता है और आपके बालों को काफ़ी अच्छा सॉफ्ट एंड स्मूथ एंड मजबूत भी बनाता है। फिर उसके बाद से हमने जो यहाँ पे लिया लास्ट इंग्रेडिएंट, वो है हमारा तुलसी का पत्ता। तुलसी के पत्ते का जो बेनिफिट होता है, आपके बालों में अगर डैंड्रफ है, ईचिंग वगैरह है, किसी तरह का कोई भी साइड इफ़ेक्ट वगैरह है तो आपके बालों से ये दूर करता है और आपके बालों की अच्छे से देखभाल भी करता है। तो ये भी थोड़ा गर्म से जैसा होता है तो ये आपके बालों का हेयर ग्रोथ करने के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है और ये कलर को भी काफ़ी ज़्यादा पक्का बना देता है। जैसा कि लौंग आपके बालों में कलर काफ़ी ज़्यादा डार्क देता है, वैसे ही ये तुलसी का पत्ता भी आपके बालों में कलर डार्क प्रोवाइड करता है। फिर उसके बाद से आपको ले लेना है कोई भी बर्तन, चाहे तो आप आयरन का बर्तन ले लो या फिर कोई भी स्टील का बर्तन। फिर उसके बाद आपको एक या दो गिलास पानी ऐड कर लेना है। आप अपने बालों के अकॉर्डिंग पानी को ऐड कीजिएगा। फिर उसके बाद से आपको लेना है दो चम्मच चाय की पत्ती, फिर दो चम्मच आपको लेना है यहाँ पे फैब्रिक सीड यानी कि मेथी दाना। फिर उसके बाद से आपको लेना है यहाँ पे आधा चम्मच, बहुत ज़्यादा हमें लौंग नहीं लेना है क्योंकि बहुत ज़्यादा गर्म सीड होती है इसकी, तो इसके लिए हमें थोड़ा ही क्वांटिटी लेना है, ज़्यादा से ज़्यादा सात आठ। फिर उसके बाद से आपको लेना है यहाँ पे तुलसी का पत्ता। तुलसी का पत्ता आप अच्छे से धो लीजिएगा। धोने के बाद से इसको छोटे छोटे टुकड़े में कर लीजिएगा। टुकड़े में करने के बाद से इसको पानी में डाल दीजिए। तो इसको मैंने पहले से धो के सुखा दिया था, ये अच्छे से सूख भी गया है। तो अब हम इसको अच्छे से तोड़ के इसमें डाल देंगे। जब भी आप इन सब चीज़ों को डाल देंगे फिर उसके बाद से इसको अच्छे से मिक्स कर दीजिएगा। मिक्स करने के बाद से आप इसको रख दीजिएगा गैस के फ्लेम पे। अब तो ये तो हमारा हो गया जिनको ब्राउन कलर चाहिए, डार्क ब्राउन कलर। अब हम बात कर लेते हैं जिनको यहाँ पे Burgundy color का hair color चाहिए, उनको यहाँ पे करना क्या होगा। तो ये सारी इंग्रेडिएंट जब तक हमारी पक रही हैं तब तक आपको ले लेना है यहाँ पे चुकंदर। चुकंदर तो सबके घर पे होता है क्योंकि आप खाते भी होगे सलाद के रूप में, तो इसका यूज आप कर भी सकते हो। तो आपको चुकंदर आपके बालों में काफ़ी अच्छा सा कलर देता है, डार्कनेस कलर देता है और Burgundy color लाने के लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होता है। चुकंदर का जूस जो होता है आपके बालों में शाइनिंग भी लाता है, स्मूथनिंग भी लाता है। तो जब ये आपका पानी उबल के तैयार हो जाएगा तो इसको आप बंद कर दीजिएगा ठंडा होने के लिए। जब ये ठंडा हो जाएगा उसके बाद से इसको छान लीजिएगा। तो यहाँ पे जब तक हमारा ये पानी पक के तैयार हो गया है तब तक हमने चुकंदर के बारे में भी आपको बता दिया। चुकंदर को आपको कद्दूकस कर लेना है। कद्दूकस करके पानी में उसको अच्छे से उबाल लेना है। उबालने के बाद से आप उसको छान लीजिएगा। आगे भी मैं वीडियो में दिखा दूँगी, बट मैं यहाँ पे पहले ही कंफर्म कर दे कर दे रही हूँ। तो यहाँ पे हमारा पानी जो है वो अच्छे से प्रिपेयर हो चुका है। अब हम गैस का फ्लेम जो है स्लो ही रखेंगे, बहुत ज़्यादा फास्ट नहीं रखेंगे क्योंकि इसको मीडियम फ्लेम पे अच्छे से पकाना होता है। तो हमारा पानी जल के आधा हो चुका था, हमने गैस का फ्लेम जो है वो बंद कर दिया। अब हम इसको छान लेंगे। जब भी आप इसको छान लेंगे तो इसको दो तरीके से आप यूज़ कर सकते हो। फर्स्ट, अगर आप कॉलेज गोइंग गर्ल हो, आपको शैम्पू करना अच्छा नहीं लगता इससे, तो आप अपने बालों में इसको स्प्रे कीजिए। जैसा कि नाइट में एक खाली स्प्रे वाले बॉटल में भर के इसको रख लीजिए एक से दो हफ्ते के लिए। फिर उसके बाद से आप नाइट में अपने बालों में अच्छे से जड़ों में स्प्रे कीजिए एंड पूरे लेंथ में इसको स्प्रे कीजिए, लगाइए। ऐसा करने से आपके बालों का हेयर ग्रोथ होगा, आपके बालों में काफ़ी अच्छे से चमक आएगी, शाइनिंग आएगी एंड स्मूथनिंग आएगी। आपको दो ही हफ्ते में इसका रिजल्ट आपको मिलना स्टार्ट हो जाएगा। सो, अगली रेमेडी जो है वो है हमारा शैम्पू। शैम्पू करना बहुत ज़्यादा इजी होता है क्योंकि कोई भी शैम्पू लो और फटाक से हम लोग यूज शैम्पू यूज़ कर लेते हैं। तो ये नहीं हम लोग सोचते कि कितना ज़्यादा केमिकल है उसमें, कितना ज़्यादा हमारे बालों के लिए हानि होता है। तो यहाँ पे हम शैम्पू को यूज़ कर सकते हैं ज़्यादा, बट थोड़ी क्वांटिटी में भी अच्छे से अपने बालों को क्लीन कर सकते हैं। तो जो आपने यहाँ पे पानी को प्रिपेयर किया है उस पानी में आप एक शैम्पू को ऐड कर लीजिए।
फिर उसके बाद से आप इसको अच्छे से कर लीजिए मिक्स। जब भी आप इसको मिक्स करोगे तो आप इसमें देखोगे कि अच्छे से झाग बनने स्टार्ट हो गए हैं। शैम्पू जैसे आप करते हो वैसे ही इसको भी शैम्पू करना है। आप इसको एक डिब्बे में भर के रख लीजिए या फिर किसी भी बॉटल में रख लीजिए। फ्रिज में ज़रूर रखिएगा ताकि ये स्टोर रहेगा और जब भी आपको शैम्पू करना होगा तब आप निकाल के इसको शैम्पू कर लीजिएगा। जैसा आप, आपको पता है कि वीक में आप दो या तीन बार तो शैम्पू करते ही हो करते हो, बट इसको दो बार वीक में आपको करना ज़रूरी है, क्योंकि अगर आप नहीं करोगे तो आपको उसका बेनिफिट देखने के लिए जल्दी से नहीं मिलेगा। तो इसको आप वीक में दो बार यूज़ कीजिए और आप अपने बालों में देखिए कि आपके बालों में कितनी ज़्यादा से कितने जल्दी बदलाव आ रहे हैं और आपके बाल जो हैं वो पहले से ज़्यादा कितने ज़्यादा खिले खिले दिखने लगेंगे और काफ़ी ज़्यादा अच्छे भी दिखने लगेंगे। और इससे आपके वाइट हेयर की जो प्रॉब्लम रहेगी वो भी थोड़े थोड़े कम होने स्टार्ट हो जाएँगी। तो यहाँ पे हम बता दें आपको Burgundy color के लिए, तो हमने पहले ही बोला था कि Burgundy color के लिए आपको एक चुकंदर ले लेना है, उसको कद्दूकस करके इस पानी में अच्छे से उसको उबाल लेना है। जब भी आपका पानी उबल जाएगा, अच्छे से पक जाएगा, फिर उसके बाद से आप इसको छान दीजिएगा। तो हमने यहाँ पे इसको छान दिया है, ये थोड़ा थिकी टाइप का हो चुका है क्योंकि हमने इसको ज़्यादा थिकी कर दिया है। तो अब आप इसको mehndi को mehndi में मिक्स कैसे करेंगे, तो सबसे पहले आपको ले लेना है यहाँ पे निशा, सॉरी निशा नहीं, नीपुर और हीना। हीना और नीपुर जो होता है ये आपके बालों में काफ़ी अच्छा सा कलर प्रोवाइड करता है। तो Burgundy color जिनको चाहिए वो यहाँ पे ले सकते हैं हीना एंड नीपुर। तो हमने यहाँ पे दोनों mehndi को ले लिया है। दोनों mehndi को ले लेना है तो उतने क्वांटिटी में लीजिएगा जितने क्वांटिटी में आपके हेयर हैं। जैसा कि किसी के बाल बहुत ज़्यादा लंबे होते हैं, घने होते हैं, किसी के बाल पतले होते हैं एंड छोटे भी होते हैं, तो उस क्वांटिटी से आप ले लीजिएगा अपने बालों के अकॉर्डिंग। फिर जो आपने यहाँ पे पानी को प्रिपेयर करके रखा है उस पानी को भी आप इसमें ऐड कीजिएगा। ऐसा नहीं, ऐसा नहीं है कि आप एक ही बार इसमें पानी ऐड कीजिएगा। अगर हम पानी की क्वांटिटी अगर एक ही बार ज़्यादा डाल देंगे तो हमारा mehndi जो है वो थिक भी हो सकता है या फिर बहुत ज़्यादा पतला भी हो सकता है, उसमें लम्स भी आ सकते हैं। तो इस कंडीशन में आपको ऐसा नहीं करना है। जैसा यहाँ पे आप देख रहे हो मैं थोड़ा-थोड़ा पानी इसमें डालकर इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। अगर आप इसको आयरन के बर्तन में बना रहे होगे तो आपका जो ये mehndi है वो थोड़ा पर्पल टाइप का दिखेगा, ध्यान रखिएगा। ऐसा मत बोलिएगा कि मैंने इसमें बनाया तो मेरा mehndi ऐसा नहीं दिख रहा है, क्योंकि हम यहाँ पे कटोरी में बना रहे हैं तो इसका कलर प्रॉपर तरीके से निकल के आ रहा है। आयरन के बर्तन में जो होते हैं वो थोड़ा सा ब्लैक टाइप का सेट उसका चेंज हो जाता है। तो यहाँ पे आपका पानी जो है वो हल्का गुनगुना होना चाहिए। जब भी हल्का गुनगुना रहेगा तो गुनगुने पानी से आपका mehndi जो होता है वो जल्दी से सोप हो जाता है और आपको ज़्यादा टाइम तक वेट करने का भी ज़रूरत नहीं पड़ता है।
तो हम यहाँ पे इसको स्लोली स्लोली अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आपका मिक्स होने के बाद से इसको रख देना है ढक के, एक घंटे या दो घंटे के लिए आप रख सकते हो, या फिर चाहो तो आप इसको ओवरनाइट के लिए भी रख सकते हो। तो यहाँ पे हम इसको थोड़े-थोड़े पानी की क्वांटिटी के साथ में इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और एक बात और बता दें कि अगर आपका ये पानी जो बच गया है, चुकंदर का जो पानी आपने लिया है अगर बच गया है तो इस पानी का आप चाहो तो अपने बालों में यूज़ कर सकते हो, केवल शाइनिंग के लिए एंड स्मूथनिंग के लिए। चुकंदर से आपके बालों में नेचुरल शाइन आएगी, जैसा कि आप नेचुरल ब्राउन, ब्राउन चाहते हो कि डार्क भी ना दिखे और लाइट भी कलर का रहे और शाइन भी रहे, स्मूथनिंग भी रहे, तो ये आपको पर, बराबर कलर देगा, पूरा प्रॉपर कलर देगा। तो इसके लिए आप इसको यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे देख सकते हो हमने mehndi को अच्छे से मिक्स करके रख दिया था। मिक्स होने के बाद से इसको दो अढ़ाई घंटे के लिए हमने यहाँ पे छोड़ दिया था। अच्छे से ये सोप हो चुका है एंड अच्छे से मिक्स भी हो चुका है। अब आपको इसको mehndi को अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई करने का जो तरीका है वो मैं आपको बाद में बताऊंगी, क्योंकि अभी हमें बनाना है ब्राउन कलर का mehndi जो हमें वो, वो हमें कैसे मिक्स करना है। तो mehndi जो आप जो आपने पानी प्रिपेयर किया था उस पानी को आप ले लीजिएगा। फिर उसके बाद से जो हमने mehndi लिया है नीपुर और हीना, आप भी इन mehndi को ले लीजिएगा। फिर उसके बाद से आप जो पानी बना के रखे थे उस पानी को उस mehndi में डाल के, जैसा हमने इस mehndi को मिक्स किया वैसे आपको भी उसको मिक्स करना है और अपने बालों में इसको अप्लाई करना है, जैसा इस वीडियो में हम आपको बता रहे हैं। सो यहाँ पे देख सकते हो मैंने तुरंत से टैप किया और तुरंत से मैंने निकाल लिया, मेरे हाथों पे कितना अच्छा सा कलर आया। तो आपको mehndi लगाने से पहले कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए, क्योंकि आपके बालों में किसी तरह का ऑयलिंग नहीं होना चाहिए। अगर ऑयलिंग रहता है तो आपके बालों में कलर प्रॉपर नहीं आता है। तो यहाँ पे हमने mehndi अच्छे से लगा लिया है। लगाने के बाद से आपको रख देना है दो अढ़ाई तीन घंटा, जैसा आपके पास टाइम है उतना टाइम तक रख दीजिए। उसके बाद से आप सादे पानी से धो लीजिएगा। नाइट में आप अच्छे से हैवी ऑयलिंग कीजिएगा ताकि आपके बालों से कलर जो है वो बार बार निकले नहीं शैम्पू करने के बाद में। और जब भी आप नेक्स्ट डे शैम्पू करोगे तो आप देखोगे कि आपके बालों का जो कलर है वो कितना ज़्यादा डार्क है और आपके बाल जो हैं वो पहले से कितने ज़्यादा स्मूथ एंड शाइनी हो गए एंड ग्लासी भी हो गए हैं। और अगर आप रेगुलरली इसका यूज़ करते हो तो आपके बाल बहुत ज़्यादा बाउंसी भी हो।